हेलो स्टूडेंट, आज के वीडियो में हम बहुत ही महत्वपूर्ण बात करने जा रहे हैं। आज हम ई ए आर इन Alkene के रिलेटेड जो एग्जाम्पल्स है उनकी बात करेंगे। अर्थात आज हम ई ए आर इन Alkene के एग्जाम्पल्स की बात कर रहे हैं। आप लोग ये न सोचें कि सर बोर्ड पे नहीं पढ़ा रहे हैं तो हमें समझ में नहीं आएगा। बिल्कुल आप ध्यान से सुने और एक एक चीज़ को बिल्कुल गौर करके सुनोगे तो आपको हर चीज़ समझ में आ जाएगी। तो मैं सबसे पहला एग्जाम्पल लेने जा रहा हूँ addition of H X. Addition of H X, उसमें पहला एग्जाम्पल लिया है मैंने ये, इस पर मुझे एडिशन करवाना है एच एक्स का। हमें पता है सबसे पहले हम इलेक्ट्रोफाइल एच प्लस का अटैक कराएँगे तो ये पाई बॉन्ड आपका है, ये पाई बॉन्ड इधर भी शिफ्ट हो सकता है और इधर भी शिफ्ट हो सकता है, दोनों साइड शिफ्ट होगा। तो मैं दो कैटायन बना देता हूँ। एक कैटायन बनाया मैंने ये जो कि टू डिग्री का है, अगर ये पाई बॉन्ड आपका इधर शिफ्ट होता है तो, और अगर ये पाई बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाता है तो ये आपका वन डिग्री है। अब आप ज़रा देखिएगा कि एक कैटायन आपका टू डिग्री है, एक कैटायन आपका वन डिग्री है। आप देखिएगा टू डिग्री जो कैटायन है उसके पास नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन की बात करूँ तो थ्री अल्फा हाइड्रोजन यहाँ पर है और वन यहाँ पर है, तो फोर अल्फा हाइड्रोजन है, जबकि इसके पास केवल टू अल्फा हाइड्रोजन है, तो इसकी मोर स्टेबल है और ये लीस्ट स्टेबल है। अगर यहाँ से देखा जाए तो आपको पता है न्यूक्लियोफाइल में अटैच कराऊंगा तो इसमें यहाँ जुड़ेगा और इसमें यहाँ जुड़ेगा, तो इसके अकॉर्डिंग तो ये आपका मेजर प्रोडक्ट हो जाएगा। लेकिन आप देखिएगा कि टू डिग्री के नेक्स्ट कार्बन थ्री डिग्री है, इसका मतलब कार्ब कैटायन है और उसका नेक्स्ट कार्बन थ्री डिग्री है, तो रीअरेंजमेंट होगा। तो हमें यहाँ पर रीअरेंजमेंट कराना होगा। तो मैंने यहाँ पर रीअरेंजमेंट कराया किसका, हाइड्रोजन का, ये हाइड्रोजन यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया, ऐसे को हम बोलते हैं वन टू हाइड्राइड शिफ्ट, जिसकी वजह से ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ कैंसिल, यहाँ पर ट्रांसफर हो जाएगा, तो आपका थ्री डिग्री कार्ब कैटायन हो जाएगा। जिस पर देखो आप थ्री थ्री सिक्स और टू एट अल्फा हाइड्रोजन हो गए, इस पर न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा तो आपका प्रोडक्ट बनेगा। ध्यान दें ये प्रोडक्ट आपका मेजर होगा, टू डिग्री से जो प्रोडक्ट बनेगा वो भी माइनर होगा और आपके वन डिग्री से जो प्रोडक्ट बनेगा वो भी आपका माइनर होगा। अब हम बात करते हैं example number two. Example number two में आपके पास जो एग्जाम्पल है वो ये एग्जाम्पल लिया है, इस पर हमें एडिशन कराना है एच एक्स का। तो सबसे पहले आप देखो इलेक्ट्रोफाइल एच प्लस का अटैक कराओगे, वही पॉसिबिलिटीज है कि यहाँ पर है और यहाँ पर, तो देखो यहाँ से तो वन डिग्री बनेगा इसलिए मैं इसको कंसिडर नहीं करता, और मैं स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग जो है वो टू डिग्री कार्ब कैटायन बना देता हूँ। तो ये मैंने यहाँ से टू डिग्री कार्बोकैटायन बना दिया, ये पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, इस नेगेटिव पर ये अटैक करेगा तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अभी आपके पास टू डिग्री कार्बोकैटायन बन गया। अब आप देखो शिफ्टिंग की कंडीशन कि आपके पास रिंग के नेक्स्ट कार बाहर वाले कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है, अर्थात अब यहाँ से आपके रिंग एक्सपेंशन होगा। तो ये जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट होगा। अब जब ये बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट होगा तो इसका मतलब कैसे शिफ्ट होगा, यहाँ पर होगा नेगेटिव चार्ज और यहाँ पर होगा पॉजिटिव चार्ज, तब ये नेगेटिव पॉजिटिव को देगा। तो यहाँ से जो नेक्स्ट स्टेप होगी वो आपकी नेक्स्ट स्टेप ये होगी, ये यहाँ से इस तरह से रिंग बन जाएगी और ये हो जाएगा, अर्थात ये तो बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाएगा और ये बॉन्ड आपका ब्रेक हो जाएगा। ये इस तरह का एक ट्रांसिशन स्टेट बन जाएगा। उसके बाद अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो इस तरह से ये हो जाएगा, ये ये हो जाएगा और ये बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाएगा और यहाँ पॉजिटिव हो जाएगा। अब आप देखो ये one two three four five six, six member ring हो गई। तो मैं इसको इस तरह से सिक्स मेंबर रिंग में कन्वर्ट कर देता हूँ और एक कार्बन पे, जैसे मैंने यहाँ पर पॉजिटिव लगा दिया, तो देखो जिस कार्बन पे पॉजिटिव लगा उसके नेक्स्ट कार्बन पे एक मिथाइल है, तो मैं यहाँ पर ये मिथाइल लगा देता हूँ। अब हमें पता है, मैंने कहा था कि रीअरेंजमेंट वन से वन से भी ज़्यादा बार हो सकता है, तो यहाँ पर फिर रीअरेंजमेंट होगा। तो आप ज़रा देखिएगा, ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन यहाँ से रीअरेंजमेंट हो जाएगा, अर्थात वन टू हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा। जैसे वन टू हाइड्राइड शिफ्ट होगा, ये सी एच थ्री है, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और अब आप देखो ये कैटायन आपका टू डिग्री था और ये कैटायन आपका थ्री डिग्री हो गया, जो कि मोर स्टेबल है। अब इस पर आपका न्यूक्लियोफाइल एक्स अटैक करेगा। जैसे आपका न्यूक्लियोफाइल एक्स अटैक करेगा तो आपका जो प्रोडक्ट है वो सी एच थ्री और क्या बन जाएगा, एक्स बन जाएगा। हाँ, नेक्स्ट अपन बात करते हैं, तीसरा एग्जाम्पल ले रहे हैं अपन। तीसरा एग्जाम्पल जो आपके पास लिया गया है काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है। मैंने ये एक बेंजीन रिंग बनाई है, इस बेंजीन रिंग को बाईसाइक्लो में चेंज कर दिया और इसके अंदर इस तरह से आपका ये कंपाउंड जोड़ा है। इस पर एडिशन करवाना है मैं एच एक्स का। तो देखो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। बच्चे कंफ्यूजन हो जाते हैं तो उसको शॉर्ट एंड स्वीट यह है कि आप बाहर वाली रिंग को रहने दो। मैं सबसे पहले अंदर वाली रिंग से इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये मैंने अंदर वाली रिंग बना दी है और इस पर ये पॉजिटिव चार्ज लगा दिया जहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल एच प्लस का अटैक कराया। वही कंडीशन है कि रिंग के बाहर और ये वाला कार्बन है, रिंग के बाहर वाले कार्बन को मैं इस तरह से ये रिप्रेजेंट कर देता हूँ। अब आप ज़रा देखो, रिंग के बाहर कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है तो रिंग एक्सपेंशन होगा, तो ये रिंग एक्सपेंशन कर देता हूँ मैं। अब रिंग एक्सपेंशन होगा तो अभी ऊपर वाले क्वेश्चन की तरह फाइव मेंबर रिंग किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, सिक्स मेंबर रिंग में कन्वर्ट हो जाएगी। तो मैं इसको ये सिक्स मेंबर रिंग में कन्वर्ट कर देता हूँ, यहाँ मिथाइल लगा देता हूँ, इस पर पॉजिटिव हो जाएगा और ये मिथाइल हो जाएगा। अब आप देखो ये टू डिग्री है, इसके नेक्स्ट कार्बन थ्री डिग्री है, तो इसमें रीअरेंजमेंट कर देंगे। अब आप देखिएगा इस पर जो ग्रुप जोड़ा है अपने अंदर वाले कार्बन पे वन और एक टू कार्बन बढ़ गए तो आपके दो कार्बन एक्स्ट्रा हो गए, तो इस वाले पर हम बाहर वाली रिंग को अटैच कर देंगे। तो ये बाहर वाली रिंग मैंने इस पर अटैच कर दी। अब आप देखो यहाँ पर क्या होगा, हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा, तो one two H hydride shift कर देता हूँ मैं। जैसे हम वन टू हाइड्राइड शिफ्ट करेंगे तो ज़रा आप देखिएगा यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और इस पर ये वाला बाहर वाला ग्रुप जुड़ जाएगा। अब इस पर क्या करेगा, आपका न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा। जो भी न्यूक्लियोफाइल है तो आपका जो भी न्यूक्लियोफाइल है वो इस पर अटैक करेगा, तो यहाँ पर ही तो मिथाइल हो जाएगा, यहाँ पर आपका न्यूक्लियोफाइल हो जाएगा और इस वाली रिंग के ऊपर यूँ आपकी बाहर वाली रिंग का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर चार। एग्जाम्पल नंबर चार जो लिया है वो एग्जाम्पल नंबर चार में C H double bond C H two लिया है मैंने। अब इसमें हमें चेक करना है कि इस पर आपका एच एक्स का अटैक कैसे होगा। तो वही है, सबसे पहले इलेक्ट्रोफाइल का अटैक कराऊंगा एच प्लस, तो आप देखिएगा pi bond H S shift होगा। इसमें ऊपर वाले में pi bond H S shift हो रहा था, जैसे pi bond H S shift होगा तो आपके पास कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होगा। तो आप ज़रा देखिएगा यहाँ पर ये आपका एच प्लस जुड़ जाएगा, इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, टू डिग्री कार्बोकैटायन हो गया। और टू डिग्री कार्बोकैटायन के नेक्स्ट कार्बन जो है वो थ्री डिग्री है, इसका मतलब यहाँ भी वन टू हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा, अर्थात यहाँ से हाइड्राइड शिफ्ट होकर यहाँ जाएगा। जैसे हाइड्राइड यहाँ शिफ्ट होकर आएगा तो आप ज़रा देखिएगा C H two C H three और यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा जो कि थ्री डिग्री है। और अब इस पर नेक्स्ट आपका न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, जैसे यहाँ पर आपका न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा तो ये पूरा कॉम्प्लेक्स तो ई टी में हो जाएगा और ये एक्स में कन्वर्ट हो जाएगा, आपका ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। हम्म, नेक्स्ट एग्जांपल लेता हूँ मैं। एग्जाम्पल नंबर आपका है five. Example number five simple सा एग्जाम्पल है। ये मैंने प्रोपीन लिया है, प्रोपीन पर अटैक कराया एच आई का, तो यहाँ तो सिंपल सा हम टू डिग्री कार्बोकैटायन बना देंगे और इस टू डिग्री कार्बोकैटायन पर आई माइनस का अटैक करा देंगे। जहाँ पर आपका एच प्लस इलेक्ट्रोफाइल था, ये पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, ये पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हुआ, यहाँ क्या हुआ नेगेटिव, नेगेटिव ने इसको दे दिया तो यहाँ पॉजिटिव हो जाएगा, आयोडाइड को शिफ्ट कर देंगे, ये आपका आई बन जाएगा।
नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं example number six, example number six आपका ये लिया है मैंने साइक्लोरिंग के अंदर और इस पर अटैक कराना है मुझे एच आई का। आप देखिएगा एच प्लस इलेक्ट्रोफाइल है, आपकी बार पाई बॉन्ड किधर शिफ्ट होगा, जहाँ पर मोर स्टेबल कैटाइन होगा, तो आपका पाई बॉन्ड नीचे की तरफ शिफ्ट होगा ऐसे, जैसे पाई बॉन्ड नीचे की तरफ शिफ्ट होगा तो आप ज़रा देखिएगा यहाँ ये कैटाइन का फॉर्मेशन हो जाएगा। अगर ऐसे शिफ्ट ना होकर ये पाई बॉन्ड ऊपर की तरफ शिफ्ट होता है तो आपका पॉजिटिव चार्ज नीचे लगेगा। तो आप ज़रा देखो ये थ्री डिग्री कार्बोकैटायन है और ये आपका टू डिग्री कार्बोकैटायन है, तो आपको पता है ये मोर स्टेबल कार्बोकैटायन है। अगर ये मोर स्टेबल कार्बोकैटायन है, ये लेस स्टेबल कार्बोकैटायन है, तो more stable carbocation major product बनाएगा। तो इसका मतलब इस पर अगर आई ए माइनस का अटैक कराएँगे तो आई माइनस इस पर अटैक करेगा, तो आपका जो मेजर प्रोडक्ट बनेगा वो मेजर प्रोडक्ट ऐसे होगा कि यही मिथाइल होगा और इसी पे आयोडाइड होगा। अब हम एग्जाम्पल नंबर लेते हैं सेवन। एग्जाम्पल नंबर सेवन जो ले रहे हैं ये भी इसी से रिलेटेड एग्जाम्पल है। एक तो मैंने मिथाइल, एक तो मैंने इथाइल लगा दिया और हम एच आई का अटैक करा रहे हैं। सबसे पहले एच प्लस इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा। वही दो कार्बोकैटायन की पॉसिबिलिटीज है। अब की बार मैं दोनों कार्बोकैटायन बना के एक्सप्लेन करता हूँ। एक कार्बोकैटायन बनाता हूँ मैं, तो देखिएगा एक कार्बोकैटायन मैंने ये बनाया, एक कार्बोकैटायन ये बनाया मैंने, ये भी थ्री डिग्री है, ये भी थ्री डिग्री है, दोनों ही कार्बोकैटायन थ्री डिग्री है। तो हमें चेक करना पड़ेगा किसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा है और स्टेबिलिटी डिसाइड होगी नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन से। तो मैं यहाँ नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन से डिसाइड करता हूँ। तो इसके पास अल्फा हाइड्रोजन देखिएगा थ्री टू फाइव और यहाँ पर वन सिक्स, यहाँ पर सिक्स अल्फा हाइड्रोजन है। जबकि आप जरा इसके पास देखिएगा, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन टू टू फोर और वन फाइव, इसके पास फाइव अल्फा हाइड्रोजन है। ध्यान दें यहाँ पर दो हैं, यहाँ पर दो हैं, दो और दो चार और एक यहाँ पर है पाँच। जबकि इधर से देखिएगा आप लोग, इसके पास थ्री और टू फाइव और वन सिक्स अल्फा हाइड्रोजन है, इसके पास सिक्स अल्फा हाइड्रोजन है, तो इसका मतलब ये मोर स्टेबल है। इसके पास लेस अल्फा हाइड्रोजन है तो आपका ये लेस स्टेबल है। इसका मतलब यहाँ से मेजर प्रोडक्ट बनेगा, यहाँ से माइनर प्रोडक्ट बनेगा। अब आप आयोडाइड का अटैक कराओगे, आयोडाइड आपके मोर स्टेबल कार्बोकैटायन पे अटैक करके तो यहाँ पर अटैक करेगा तो सी ए थ्री हो जाएगा, नीचे आई हो जाएगा, ये आपका मेजर प्रोडक्ट बन जाएगा। हाँ, अब हम लेते हैं example number eight. Example number जो एट है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल है और थोड़ा अलग एग्जाम्पल है, डिफरेंट टाइप का। इस एग्जाम्पल में आपको प्रोपीन है, इस प्रोपीन पर जो है वो एच एफ और एच आई का अटैक कराना है। अब आप ज़रा देखिएगा, यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं एच प्लस इलेक्ट्रोफाइल होगा। इलेक्ट्रोफाइल की वजह से इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन फॉर्मेशन होगा, ये आपका इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बन गया, इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो गया। अब आप देखो किस पे न्यूक्लियोफाइल कौन सा अटैक करेगा, तो आप जरा देखिएगा एच एफ और एच आई दोनों के अंदर न्यूक्लियोफाइल में एक में फ्लोरीन है, एक में आयोडीन है, लेकिन ध्यान रखना due to common ion effect. दोनों के अंदर H प्लस कॉमन है, due to common ion effect, common ion effect की वजह से एच एफ का डिसोसिएशन लेस होगा, एच एफ लेस डिसोसिएट। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि रिएक्टिविटी जो ऑर्डर है वो H I is greater than H F होता है, इसलिए यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ एफ तो डिक्रीज होगी और कंसंट्रेशन ऑफ आयोडाइड इंक्रीज होगी। तो यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल के रूप में जो बिहेव करेगा वो आपका आयोडीन करेगा, इसलिए यहाँ पर जो नेक्स्ट न्यूक्लियोफाइल होगा वो आई माइनस होगा, इसलिए आपका जो प्रोडक्ट होगा वो केवल एक ही बनेगा और वो भी आपका आयोडाइड वाला बनेगा। Due to common ion effect का मतलब यह है कि देखो जब हम डिसोसिएशन कर रहे हैं, जैसे मैं एक्सप्लेन कर दूं कि जब हम एच एफ का डिसोसिएशन करते हैं तो भी एच प्लस एफ माइनस बनता है, और जब हम एच आई का डिसोसिएशन करते हैं तो भी एच प्लस आई माइनस बनता है। दोनों में इलेक्ट्रोफाइल कॉमन है, तो इलेक्ट्रोफाइल कॉमन होने की वजह से इनके अंदर कॉमन आयन इफेक्ट हमने यूज किया है। Next number example number nine की बात करते हैं। एग्जाम्पल नंबर नाइन बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल है। इस एग्जाम्पल में आपको कुछ नहीं करना, इस पर हमें addition of H B R करना है, तो मोर स्टेबल कार्बोकैटायन बनाना है। तो आप ज़रा देखिएगा कि इसमें मोर स्टेबल कार्बोकैटायन के लिए एक बार पॉजिटिव चार्ज यहाँ लगा देता हूँ मैं, और एक बार पॉजिटिव चार्ज मैं यहाँ लगा देता हूँ। ये भी टू डिग्री कार्बोकैटायन है, ये भी टू डिग्री कार्बोकैटायन है, लेकिन हमें number of alpha hydrogen check करना पड़ेगा। तो ज़रा आप देखिएगा नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन अगर हम चेक करते हैं तो नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन इस वाले में यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर टू है, तो इसके पास टोटल फाइव अल्फा हाइड्रोजन है, जबकि इसमें two two four alpha hydrogen है। इसका मतलब ये आपका मोर स्टेबल है, जबकि ये आपका लेस स्टेबल है। अब आप बताओ अगर ये मोर स्टेबल है तो ये मेजर होगा, जबकि वो माइनर होगा। तो यहाँ पर बी आर का अटैच कराते हैं तो सी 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 सी, यहाँ पर आपका बी आर अटैच हो जाएगा और ये आपका मेजर प्रोडक्ट हो जाएगा। आपका एग्जाम्पल नंबर टेन, टेन नंबर का एग्जाम्पल है, ये भी एक अच्छ-, ये, अ, अच्छा एग्जाम्पल है, ज़रा देखिएगा। इसमें भी आपको अटैक कराना है और यहाँ पर एच आई का, तो मैंने एक कंडीशन बताई थी कॉन्जुगेशन कंडीशन। तो ज़रा देखो आप यहाँ पर कौन सा कार्बोकैटायन बनाओगे, तो यहाँ भी वही दो कार्बोकैटायन मैं बना देता हूँ। एक कार्बोकैटायन तो हम बनाते हैं, पाई बॉन्ड को इधर, पाई बॉन्ड को इधर शिफ्ट करते हैं, पाई बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, तो ये पॉजिटिव आ गया। और एक बार पॉजिटिव चार्ज हम दूसरी साइड बनाते हैं, तो एक बार मैंने पॉजिटिव चार्ज इस तरह बना दिया, अब हमें देखना पड़ेगा कि इनमें से स्टेबिलिटी किसकी ज़्यादा है। तो आप ज़रा देखो, इस पॉजिटिव चार्ज के जस्ट नेक्स्ट कार्बन पर आपका ऑक्सीजन, नेक्स्ट पोजीशन पर ऑक्सीजन है। और रेजोनेंस की एक कंडीशन है कि अगर पॉजिटिव चार्ज के एडजुसेंट पोजीशन पर लोन पेयर होता है तो वहाँ रेजोनेंस होता है, और ऐसे रेजोनेंस को बोला जाता है डायरेक्ट रेजोनेंस है ये कोऑर्डिनेट कंपाउंड वाला। इसको मैं डायरेक्ट रेजोनेंस की डेफिनेशन बोल रहा हूँ। डायरेक्ट रेजोनेंस से मतलब है कि ये अपना लोन पेयर इसको देकर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना लेता है। इस वजह से ये आपका कंपाउंड मोर स्टेबल हो जाएगा इंटरमीडिएट, जबकि आपका ये लेस स्टेबल इंटरमीडिएट है। अब हमें पता है कि इंटरमीडिएट अगर लेस स्टेबल है तो बनने वाला प्रोडक्ट आपका, बनने वाला प्रोडक्ट आपका माइनर होगा, और अगर बनने वाला इंटरमीडिएट मोर स्टेबल है तो बनने वाला प्रोडक्ट मेजर होगा। इसका मतलब आपके पास आयोडाइड जो अटैक करेगा वो इस वाले कंपाउंड पे करेगा, तो आपका C H three C H two C H I O C H three बन जाएगा। अब हम बात करते हैं, हाँ अब हम नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं, P H C H double bond C H two styrene और P H C H double bond C H और पी एच स्टाइलबिन। आपको बताना है इन दोनों में से किसके अंदर रिएक्टिविटी ज़्यादा है। तो आप ज़रा देखो, यहाँ से इंटरमीडिएट बना रहा हूँ मैं P H C H C H two, तो यहाँ से ये इंटरमीडिएट मैंने बना दिया, पाई बॉन्ड को बाहर शिफ्ट कर दिया। इसमें पाई बॉन्ड को आप किधर भी शिफ्ट कर दो, दोनों साइड सेम है, तो मैंने पाई बॉन्ड इधर शिफ्ट कर दिया। तो अगर पाई बॉन्ड इधर शिफ्ट होगा तो P H C H two C H P H, sorry pi bond आपने इधर शिफ्ट किया है तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और इस पर सी एच टू लग जाएगा। हम्म, अब आप देखो यहाँ पर ये जो पॉजिटिव चार्ज लगा है, इसके पॉजिटिव चार्ज लगने से ये बेंजाइलिक कार्बोकैटायन हो गया। हालांकि ये भी आपका बेंजाइलिक कार्बोकैटायन है, ये भी आपका टू डिग्री बेंजाइलिक कार्बोकैटायन है और ये भी आपका टू डिग्री बेंजाइलिक कार्बोकैटायन है। तो हमें देखना पड़ेगा कि स्टेबिलिटी दोनों में से किसकी ज़्यादा है। तो ज़रा आप देखिए कि यहाँ पर number of alpha hydrogen total three alpha hydrogen है, जबकि आप ज़रा इस वाले पे देखिएगा टू अल्फा हाइड्रोजन है। तो यहाँ अल्फा हाइड्रोजन थ्री है, यहाँ पर टू अल्फा हाइड्रोजन है। दूसरी बात, यहाँ पर पीएच का इस पॉजिटिव के ऊपर माइनस आई इफेक्ट लग रहा है और माइनस आई इफेक्ट की वजह से इसकी स्टेबिलिटी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो इसका मतलब ये इसको स्टेबलाइज नहीं, क्या कर रहा है, डी स्टेबलाइज कर रहा है। तो इसका मतलब ये आपका मोर स्टेबल इंटरमीडिएट है, आपका ये इंटरमीडिएट मोर स्टेबल है। अगर इंटरमीडिएट मोर स्टेबल है तो E A R fast in styrene, इसका मतलब ई ए आर स्टायरीन के अंदर बहुत फास्ट होगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे।
हाँ स्टूडेंट, अब हम सेकंड peroxide effect के कुछ क्वेश्चन आज सोल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन में peroxide effect में साइक्लोब्यूटीन लिया है मैंने, और साइक्लोब्यूटीन पर हमें रिएक्शन कराना है एच बी आर, और एक बार आपको कराना है H B R in presence of peroxide. तो हमें पता है कि जब हम एच बी आर के साथ कराएँगे तो आपके पास यहाँ पर जो इंटरमीडिएट है वो बनेगा कार्बोकैटायन, और यहाँ पर आपका इंटरमीडिएट बनेगा कार्बन फ्री रेडिकल। जब यहाँ पर इंटरमीडिएट आपका कार्बोकैटायन बनेगा तो यहाँ नियम लगेगा, आपका रूल लगेगा मार्कोनिकॉफ, और यहाँ आपका नियम लगेगा एंटी मार्कोनिकॉफ। तो याद रखना है एच बी आर में मार्कोनिकॉफ रूल लगेगा और कार्बोकैटायन बनेगा तो यहाँ पर ई ए आर मैकेनिज्म होगा, जबकि आपका यहाँ पर F R A R free radical addition आपका मैकेनिज्म यूज होगा। तो अब आप देखिएगा फ्री रेडिकल एडिशन मैकेनिज्म है उसके अंदर, तो मैं ये इसको हम सबसे पहले कार्बोकैटायन में चेंज किया मैंने, ई ए आर के अकॉर्डिंग बात बता रहा हूँ मैं, तो इस पर ये पॉजिटिव हो जाएगा या एच लग जाएगा। जब हमने रिंग एक्सपेंशन और रिंग कॉन्ट्रेक्शन पढ़ा था तब हमने कहा था कि रिंग कॉन्ट्रेक्शन की एक कंडीशन है, और रिंग कॉन्ट्रेक्शन की एक कंडीशन है कि अगर फोर मेंबर रिंग होती है, अगर फोर मेंबर रिंग आपकी होती है तो उस फोर मेंबर रिंग को हम थ्री मेंबर रिंग में कन्वर्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर आपका रिंग कॉन्ट्रेक्शन होगा, इस वजह से ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा और आपकी फोर मेंबर रिंग जो है वो थ्री मेंबर रिंग में कन्वर्ट हो जाएगी। तो आपकी ये फोर मेंबर रिंग है जो आपकी थ्री मेंबर रिंग में कन्वर्ट हो जाएगी, जिसको मैं इस तरह से एक्सप्लेन कर देता हूँ। और ये आपका बन गया साइक्लो प्रोपाइल मिथाइल कैटाइन, जो कि हाईली स्टेबल है। इसको हम बोले हाईली स्टेबल बाई रेजोनेंस। ये रेजोनेंस के द्वारा dancing resonance, stable by dancing resonance, ये डांसिंग रेजोनेंस के द्वारा हाईली स्टेबल है और हाईली स्टेबल होने की वजह से यहाँ पर ये रिंग कॉन्ट्रेक्शन हुआ है। और इसी के ऊपर अब आपका इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा जो बी आर है, तो यहाँ पर आपका जो प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा C H two B R. लेकिन जब इसमें हम F R A R free radical addition reaction करवाते हैं तो फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन में ऐसा नहीं होगा। फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन में ये कंपाउंड आपका जो है तो ये है, इस पर सबसे पहले आपका जो अटैक करेगा, यहाँ पर सबसे पहले अटैक कर रहा था एच प्लस, यहाँ पर आपका सबसे पहले अटैक करेगा बी आर फ्री रेडिकल, तो हम एक कार्बन पे बी आर प्लस को अटैक करा देंगे, ये फ्री रेडिकल बन जाएगा। और नेक्स्ट में आपका H plus free radical attack करा देंगे, तो आपका यहाँ पर बी आर हो जाएगा और यहाँ पर एच हो जाएगा। अब दोनों में डिफरेंस क्या है वो देखो आप कि E A R electrophilic addition में पहले एच अटैक करता है और उसके बाद में आपका हेलाइड अटैक करता है, ये डिफरेंस है। जबकि आप देखो एफ आर ए आर में पहले फ्री रेडिकल ब्रोमीन अटैक कर रहा है, उसके बाद एच अटैक कर रहा है। हालाँकि दोनों में रूल एक ही लग रहा है कि स्टेबल इंटरमीडिएट, लेकिन डिफरेंस ये है कि ई ए आर में अटैक पहले एच प्लस इलेक्ट्रोफाइल करता है, इस वजह से आपका बनने वाला कैटायन स्टेबल देखेंगे, जबकि यहाँ पर अटैक पहले बी आर कर रहा है वही, और स्टेबिलिटी हम फ्री रेडिकल की चेक कर रहे हैं तो दोनों में स्टेबिलिटी तो सेम ही है, बट अटैकिंग ग्रुप अलग-अलग होने की वजह से यहाँ पर बी आर एक में इनसाइड होता है तो एक में बी आर आउटसाइड होता है। यही चीज़ आपका peroxide effect कहलाता है। चलो अब इसमें हम दूसरा एग्जाम्पल ले रहे हैं। दूसरा एग्जाम्पल जो मेरा है वो है C H three C H double bond C H two C H three, इस पर मैंने अटैक कराया एच सी एल का, और वो भी इन प्रेजेंस ऑफ peroxide. हमें पता है कि एच सी एल की रिएक्शन चाहे आप peroxide की प्रेजेंस में कराओ चाहे एब्सेंस में कराओ, कोई इफेक्ट नहीं होता। यहाँ पर हमेशा एक ही है कि यहाँ पर हमेशा एम के डब्ल्यू रूल ही लगेगा और इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन ही होगा। तो इसके दौरान यहाँ पर जो आपका प्रोडक्ट होगा उसमें आपका इंटरमीडिएट आप कैटाइन देखोगे, स्टेबल कैटाइन, और स्टेबल कैटाइन है वो आप देखो कि ये तो सिमेट्रिकल है, और ये सिमेट्रिकल होने की वजह से कोई दिक्कत नहीं है, चाहे आप कैटाइन कहीं भी लगा दो। तो मैंने ये कैटाइन लगा दिया और इस कैटाइन भी अब आपका सी एल माइनस अटैक करेगा तो आपका जो प्रोडक्ट है वो ये बन जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर हम थर्ड की बात कर रहे हैं, तो मैं एग्जाम्पल नंबर थर्ड ले रहा हूँ। तो आपका एग्जाम्पल नंबर थर्ड जरा देखिएगा, एग्जाम्पल नंबर थर्ड ये थोड़ा स्पेशल एग्जाम्पल है। हालाँकि ऐसा एग्जाम्पल अभी इससे पिछले जब हमने एडिशन ऑफ एच एक्स पढ़ा था तब भी आया था। इस पर आपको अटैक कराना है एक बार तो एच बी आर का और एक बार अटैक कराना आपको एच बी आर peroxide का। तो हमें पता है कि यहाँ तो हम E A R mechanism use करेंगे और हम यहाँ पर F R A R mechanism use करेंगे। अब आप देखो ई आर मैकेनिज्म में यूज करेंगे तो हमें पता है सबसे पहले हम क्या बनाएँगे, कैटाइन। तो मैं सबसे पहले आपका ये कैटाइन बना देता हूँ। आपको पता है ये कैटाइन है तो यहाँ पर रिंग एक्सपेंशन होगा, फाइव से सिक्स मेंबर रिंग होगी, तो हम यहाँ पर रिंग एक्सपेंशन कर देते हैं। तो ये फाइव मेंबर को मैं डायरेक्ट सिक्स मेंबर में कन्वर्ट कर देता हूँ। ये सिक्स मेंबर रिंग होगी और यहाँ पॉजिटिव हो जाएगा। उसके बाद हमें पता है कि यहाँ पर one two H minus hydride shift होगा। जैसे one two H minus hydride shift होगा, आपका टू डिग्री जो कार्बोकैटायन है वो थ्री डिग्री कार्बोकैटायन में चेंज हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में इस पर आपका बी आर जो माइनस है वो अटैक करेगा, जिससे आपका जो प्रोडक्ट है वो C H three B R बन जाएगा। अब हम बात करते हैं कि बी आर पर peroxide का इफेक्ट कैसे होगा।
तो बी आर पर peroxide के इफेक्ट के लिए अब इस चीज़ को हम चेक करते हैं। तो हमें पता है कि जब इंटरमीडिएट फ्री रेडिकल बनता है तो रीअरेंजमेंट नहीं होता, तो इस वजह से हम यहाँ पर जब अटैक कराएंगे तो सबसे पहले आपका अटैक करेगा बी आर फ्री रेडिकल, तो इंटरमीडिएट आपका स्टेबल होना चाहिए, तो ये बाहर की तरफ इस तरह से क्लीवेज होगा। इस तरह से क्लीवेज होने के दौरान यहाँ पर आपका जो बनेगा वो फ्री रेडिकल यहाँ बन जाएगा और यहाँ पर आपका बी आर अटैच हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में इस पर एच प्लस है, उस एच प्लस को हम ऐड कर देंगे। तो ध्यान दें यहाँ पर रिंग एक्सपेंशन नहीं होगा और आपका बी आर इस तरह से जुड़ जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर हम चार ले रहे हैं, example number four. Example number four की हम बात करते हैं। ये भी एक बढ़िया एग्जाम्पल है। मैंने लिया है C H three C C H three C H double bond C H two. इस पर हमें एडिशन करवाना है, एक बार तो कराना है एच बी आर का, एक बार कराना है H B R plus peroxide का, H B R R two O two peroxide का, और एक बार इसी पर रिएक्शन कराना है एच सी एल का R two O two peroxide का। तो हमें पता है जब हम एच बी आर का रिएक्शन कराएंगे तो पहला तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होगा, और इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होगा तो इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बनाकर रीअरेंजमेंट करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बनाते हैं, तो सी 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 और सी, ये इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बना दिया टू डिग्री। अब आप जरा देखो इसके नेक्स्ट आगे वाला थ्री डिग्री है, इसलिए यहाँ पर वन टू हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा। जैसे यहाँ पर हम वन टू हाइड्राइड शिफ्ट करेंगे तो यहाँ से ये हाइड्रोजन शिफ्ट होकर यहाँ जाएगा, तो ये आपका कैटाइन बन जाएगा। अर्थात यहाँ पर थ्री डिग्री कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होगा, जो कि मोर स्टेबल कार्बोकैटायन है। तो ये आपका मोर स्टेबल है। उसके बाद में यहाँ पर आपका बी आर अटैक करेगा, तो इस पर हम बी आर माइनस का अटैक करा देते हैं, तो आपका जो प्रोडक्ट है वो ये बन जाएगा। अब आता है दूसरा एच बी आर पर peroxide. ध्यान दे एच बी आर पर peroxide का इफेक्ट कराएंगे तो यहाँ पर जो मैकेनिज्म होगा वो आपका होगा F R A R, free radical addition reaction. और फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन होगा तो यहाँ रीअरेंजमेंट नहीं होगा। तो ये वाला एग्जांपल मैं इस तरह से एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो वही सबसे पहले बी आर अटैक करेगा आपका, तो बी आर अटैक करेगा तो आपका स्टेबल फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन होना चाहिए। तो इसमें बी आर बार वाले कार्बन पर अटैक करेगा, जिससे आपका ये टू डिग्री फ्री रेडिकल बन रहा है जो कि स्टेबल है। अगर ये बी आर अंदर अटैक करता है तो इससे वन डिग्री फ्री रेडिकल बनता है जो लीस्ट स्टेबल है। अब इस पर आपका एच प्लस अटैक करेगा, जिससे आपके पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो प्रोडक्ट आपका ये हो जाएगा। अब आता है इसमें तीसरा एग्जाम्पल एच सी एल पर R two O two hydrogen peroxide का ऐड। तो एच सी एल पर हाइड्रोजन peroxide का हम एडिशन कर रहे हैं, तो एच सी एल पर हम हाइड्रोजन peroxide का जो एडिशन कर रहे हैं उसमें आप ज़रा देखिएगा, एच सी एल का एडिशन करेंगे तो यहाँ पर ये E A R electrophilic addition reaction होगा, और इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन ये होगा तो वही सेम पहले वाले की तरह प्रोडक्ट बन जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आप बनाओगे कार्बोकैटायन टू डिग्री, इस कार्बोकैटायन में टू डिग्री के अंदर वन टू हाइड्राइड शिफ्ट होगा, क्योंकि क्लोरीन के साथ एच सी एल के साथ में peroxide चाहे प्रेजेंस हो चाहे एब्सेंस हो, हमेशा ई ए आर और मार्कोनिकोव रूल का ही फॉलो होता है, इसलिए ये रीअरेंजमेंट हो जाएगा। और रीअरेंजमेंट होने से आपका two degree carbocation three degree carbocation में चेंज हो जाएगा, और हमें पता है थ्री डिग्री कार्बोकैटायन स्टेबल होता है, इसलिए इसे बनने वाला प्रोडक्ट आपका मेजर प्रोडक्ट होगा जहाँ पर आप क्लोरीन ऐड कर दोगे। नेक्स्ट आता है इसमें एग्जाम्पल नंबर फाइव। हाँ, एग्जाम्पल नंबर फाइव की अगर मैं बात करूँ तो एग्जाम्पल नंबर फाइव भी एक इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल है, हालाँकि ऐसा एग्जाम्पल एच एक्स में भी आया था। इस पर मुझे एडिशन करवाना है, वही टू एडिशन है, एक बार एडिशन करवाना है सिंपल एच बी आर का, और एक बार एडिशन कराना है H B R in presence of peroxide. ध्यान दें, जब सिंपल एच बी आर का कराएंगे तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन करेंगे और इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बनाएंगे और एम के डब्ल्यू का फॉलो करेंगे, और जब peroxide लेंगे तो F R A R free radical addition लगाएंगे, इंटरमीडिएट फ्री रेडिकल बनाएंगे और एंटी मार्कोनिकोव रूल का फॉलो करेंगे। तो ज़रा देखिएगा आप लोग, सबसे पहले मैं E E A R mechanism use करता हूँ जो मैंने अभी पिछले वीडियो में बताया था। इसमें आप इंटरमीडिएट बनाओगे तो एक इंटरमीडिएट आपका ये बनेगा, सेकंड आपका इंटरमीडिएट ये बनेगा, ये इंटरमीडिएट आपका थ्री डिग्री है, ये भी थ्री डिग्री है, बट इसके पास थ्री टू फाइव और one six six alpha hydrogen है, जबकि इस वाले के पास देखो आप two two four one five alpha hydrogen है। आपका ये मोर स्टेबल होगा और ये आपका लेस स्टेबल होगा। अगर ये मोर स्टेबल है तो उससे मेजर प्रोडक्ट बनेगा और जो लीस्ट स्टेबल है उससे आपका माइनर प्रोडक्ट बनेगा। तो यहाँ से आपके पास जो प्रोडक्ट बनेगा उसमें यहाँ पर आपका बी आर लगेगा, ये प्रोडक्ट आपका मेजर होगा, जबकि नीचे वाले पर जो बी आर लगेगा अर्थात इथाइल पे जो बी आर लगेगा वो आपका माइनर होगा, क्योंकि वो लीस्ट स्टेबल कार्बोकैटायन से फॉर्मेट हो रहा है। और अब इस पर हम लगा रहे हैं F R A R free radical addition mechanism. Free radical addition mechanism में भी रूल तो वही लगेगा कि हमें स्टेबल कार्बोकैटायन, हमें स्टेबल फ्री रेडिकल बनाना है। तो जरा आप देखो यहाँ पर जो फ्री रेडिकल बनेगा वो आपका मोर स्टेबल फ्री रेडिकल होगा, मोर स्टेबल फ्री रेडिकल होगा। क्यों? क्योंकि थ्री टू फाइव और वन सिक्स, इसके पास सिक्स अल्फा हाइड्रोजन होगा, क्योंकि स्टेबिलिटी ऑफ कैटायन और stability of free radical same होती है, इसलिए ये आपका फ्री रेडिकल मोर स्टेबल होगा। अगर ये फ्री रेडिकल बना है तो इसका मतलब बी आर जो हमने लगाया वो कहाँ पर लगेगा, यहाँ पर, और अब अटैक करेगा आपका एच फ्री रेडिकल, तो आपका जो प्रोडक्ट है वो ये बन जाएगा। तो आप ज़रा देखो, ये आपका मेजर प्रोडक्ट है अकॉर्डिंग टू एंटी मार्कोनिकॉफ, और उसके अंदर आपका जो मेजर प्रोडक्ट है वो यह है अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ, इसलिए दोनों में प्रोडक्ट डिफरेंट डिफरेंट होंगे। इसी के साथ ये peroxide effect भी कंप्लीट होता है।